नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में हरियाली तीज की पूजा विधि देखेंगे। फोटो से भी मैं दिखाऊंगी और पार्थिव शिवलिंग की भी पूजा विधि मैं दिखाऊंगी और कौन-कौन से ऐसे कार्य हैं जो हमें ज़रूर पूजा के दिन करने हैं, ध्यान रखिएगा। और पूजा का शुभ मुहूर्त सबसे पहले आप लोग देख लीजिए। सभी बहनों को हरियाली तीज की हार्दिक शुभकामनाएं। पहला शुभ मुहूर्त सुबह में है, सुबह छः बजे से नौ बजे तक। दूसरा शुभ मुहूर्त सुबह में ही साढ़े दस बजे से लेकर बारह बजे तक है और तीसरा शुभ मुहूर्त शाम को साढ़े चार बजे से लेकर छः बजे तक है। उसी में आप लोगों को पूजा करनी है। कुछ बहनें दिन में ही पूजा करती हैं तो आप लोग देख लीजिएगा। तो सर्वप्रथम हमें गणेश जी की पूजा करनी होती है, तो या तो आप सुपारी से गणेश जी बना लीजिए या अगर आपके पास चांदी के गौरी गणेश हैं या पीतल की मूर्ति है तब आप लोग मत बनाइएगा। और यहाँ पर मैं देखिए सुपारी से भी बनाकर आपको समझा दे रही हूँ, जिनके पास नहीं है वो इस प्रकार से बनाकर, अगर पान का पत्ता है तो उसके ऊपर विराजमान कीजिए, नहीं है तो थोड़ा सा अक्षत रख के भी आप लोग विराजमान कर सकते हैं। और कलश रख दे तो बहुत ही अच्छा है। और आप अपने घर का भी नियम विधि देख लीजिएगा। और हाथों में आम का पत्ता से आप लोग पवित्री पहन लीजिएगा, दाहिने हाथ में अनामिका उंगली में, और यहाँ पर अष्टदल कमल बनाकर स्वास्तिक बनाकर हम जो है कलश स्थापित करेंगे, ठीक है। तो आप लोग इस प्रकार से कलश स्थापित करके भी पूजा कर सकते हैं या उसके बिना भी कर सकते हैं। अगर कलश स्थापित कर ले तो ज़्यादा बेहतर है। और इसमें पान का पत्ता, एक सिक्का, सुपारी, थोड़ा सा हल्दी और जल डालकर, गंगा जल हो तो वो भी आप लोग मिश्रित कर सकते हैं। और यहाँ कलावा मैं कंठ में बांध दी हूँ। तो इस प्रकार से हमें कलश स्थापना करके हरियाली तीज की पूजा करनी है। आप हरा वस्त्र पहन लीजिए, सोलह श्रृंगार भी कर सकते हैं, लाल पीला भी वस्त्र पहन सकते हैं, लेकिन हरियाली तीज में हरा पहने तो ज़्यादा बेहतर है। और इसके ऊपर देखिए हम थोड़ा सा ये पूर्ण पात्र रखेंगे अक्षत से भरा हुआ चावल से। और आप देख लीजिएगा आपके यहाँ क्या भरा जाता है, कुछ लोग गेहूँ, जौ ये सब चीज़ें भरते हैं, तो हम मैं चावल से भर के आपको दिखाई हूँ। और यहाँ गंगा जल से भगवान को सांकेतिक स्नान कराएंगे, देवी देवताओं को ओम गंग गणपते नमः बोलते हुए, और उसके ऊपर हम दीपक रख देंगे। देखिए मेरा पात्र थोड़ा सा बड़ा है, अब जो लेकर पूजा करने बैठी थी उसी को रखी हूँ। आप लोग इस प्रकार से, आप कुछ लोग नारियल भी रखते हैं तो आप लोग देख लीजिएगा। मैं दीप कलश रखी हूँ, आप चाहें तो श्री कलश भी रख सकते हैं या दीप कलश भी रख सकते हैं। इधर भगवान को, देवी देवताओं को चंदन लगा दी, शिव जी को, माता पार्वती को सिंदूर लगाएंगे, गणेश जी को चंदन लगाएंगे, सिंदूर लगाएंगे। और माता से सुहाग हमें ले लेनी है, वही उंगली अपने मांग में भर लेंगे। और सिंदूरा सिन्होरा अगर आपके पास है तो उसी से आप लोग सिंदूर लगाइएगा। और भगवान को एक वस्त्र स्वरूप, आपके पास कोई वस्त्र है लाल पीला कपड़ा तो वो भी आप लोग वस्त्र स्वरूप दे सकते हैं। शिव जी को एक जनेऊ अर्पित करें, फोटो से भी आप लोग पूजा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास मान लीजिए आप लोग शिवलिंग नहीं बना पाती हैं, मिट्टी नहीं है, तो इस प्रकार से फ़ोटो से भी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो व्रत है ना, अखंड सौभाग्य के लिए हर सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए, दीर्घ आयु के लिए व्रत करती हैं। तो यहाँ पुष्प में चढ़ा दी माता को लाल फूल, शिव जी को आंकड़े का माला चढ़ा दी, नीलकंठ का फूल चढ़ा दी देवी देवताओं को। और यहाँ पर बेलपत्र अगर आपको मिल जाता है तो राम राम लिख लीजिएगा। देखिए मैं पहले से ही लिख कर धोकर रखी थी तो थोड़ा सा मुरझा गया है। और राम राम लिख कर पाँच सात ग्यारह बेलपत्र आप लोग शिव जी को चढ़ा दीजिएगा, अर्पित कर दीजिएगा। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि पत्ते सभी होने चाहिए, कम ना हो। और मैं भगवान को पलट के चढ़ाएगा। मैं यहाँ वीडियो के लिए देखिए राम राम दिखना चाहिए, इस वजह से वैसे चढ़ाई हूँ, आप लोग पलट कर चढ़ेगा। दुर्वा गणेश जी को चढ़ा दी। और प्रसाद में आपके यहाँ क्या चढ़ता है, कुछ बहनें लिखे दीदी हम लोग खीर पूड़ी बनाते हैं, वही खाते भी हैं, हम लोग निर्जला नहीं रखते हैं, शाम को पूजा पाठ करके व्रत खोल लेते हैं। तो आप अपने घर का नियम देख लीजिएगा। और यहाँ प्रसाद में मिठाई, मेवा, मिश्री जो भी आप चाहें चढ़ा सकते हैं। खीर पूड़ी आपके यहाँ बनता है तो वो भी चढ़ा सकती हैं, केला वगैरह फल चढ़ा सकती हैं। और कुछ श्रृंगार की सामग्री अपने लिए आप लोग चढ़ा दीजिएगा माता पार्वती को, जैसे बिंदी, सिंदूर, लिपस्टिक, नेल पॉलिश जो चाहे आप लोग चढ़ा सकती हैं। और ये दान के लिए ये सभी सामग्री है, तो ये भी माता से स्पर्श करा के आप चाहें तो अपने घर के बड़ी ननद को ससुराल पक्ष में दीजिएगा, या अपनी सास को, कुछ लोग बाइने के रूप में देते हैं तो आप देख लीजिएगा, या ब्राह्मण को भी दान कर सकते हैं। साथ में कुछ मुद्रा दान कर दीजिएगा, क्योंकि जो भी कमी रहता है उसकी भरपाई के लिए मुद्रा जरूरी है। बिछुआ ले सकते हैं, आप लोग देख लीजिएगा। और हरियाली तीज का व्रत आप लोग किए हैं तो मंदिर आसपास है तो ज़रूर जाकर शिव जी को पूज कर आइए, बहुत ही अच्छा होता है। घर में तो हम पूजा पाठ करते ही हैं, लेकिन मंदिर जाने का एक अलग ही मतलब हमें सुकून और शांति जैसे मन में लगता है। और अगर आप लोग चाहें, कुछ बहनें जो हैं कहती हैं कि दीदी हम लोग पार्थिव शिवलिंग बनाकर पूजा करते हैं, तो आप इस प्रकार से भी पार्थिव शिवलिंग बनाकर भी पूजा कर सकते हैं। केवल पार्थिव शिवलिंग बना लीजिए। अगर आप लोग सब परिवार जैसे नहीं बनाना चाहते शिव परिवार को, तो आप केवल पार्थिव शिवलिंग माता पार्वती को बनाकर भी पूज सकते हैं। तो यहाँ मैं अभिषेक कर दी दूध से, जल से, फिर शहद से। ये वीडियो तो मैं डाल दी हूँ, आप लोग देखिएगा, मैं ज़्यादा बड़ा ना हो इसलिए एकदम लाइन बाय लाइन नहीं दिखा रही हूँ, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और सभी देवी देवताओं को चंदन लगा देंगे और शिव जी को लगा देंगे, जो भी रुद्र वगैरह मैं बनाई थी सावन शिवरात्रि के दिन वही है, तो आप लोग देख लीजिएगा। और जो केवल शिवलिंग बनाकर पूजा करती हैं तो कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा होता है। व्रत त्यौहार में खुद से मिट्टी से बनाकर अगर हम शिवलिंग की पूजा करें तो इससे सर्वश्रेष्ठ और उत्तम तो कुछ होगा ही नहीं। तो आप देख लीजिएगा, इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप नहीं दिखा पा रही हूँ, वीडियो बड़ा हो जाएगा। तो बेलपत्र के ऊपर राम राम लिखकर दोनों प्रकार की पूजा विधि मैं आपको दिखा दी हूँ, फोटो से भी और पार्थिव शिवलिंग बनाकर भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। सब परिवार भी बना सकते हैं या केवल शिवलिंग और माता पार्वती को बनाकर भी पूजा कर सकते हैं।
और पुष्प वगैरह चढ़ा दी, दुर्वा चढ़ा दी गणेश जी को। तो इस विधि से हम पूजा करेंगे। और रात को अगर शाम को आप लोग प्रदोष काल में पूजा करते हैं तुरंत विसर्जन ना करें, अगले दिन करें। और सुबह में करते हैं तो शाम को तीन साढ़े तीन बजे तक विसर्जन कर दे, कहीं भी जल में या किसी वृक्ष के नीचे, देव वृक्ष के नीचे। और शिव जी को चढ़ा हुआ प्रसाद आपको नहीं खानी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी आसपास जो प्रसाद आप लोग माता पार्वती और भी देवी देवताओं को चढ़ाएं वो आप लोग खा सकते हैं। वस्त्र के रूप में कलावा चढ़ा दी और यहाँ पर छावन जरूर कर लीजिएगा। फोटो से पूजा करते हैं तो भी या पार्थिव शिवलिंग की पूजा करते हैं तो भी आप लोग परिछावन जरूर कर लीजिएगा। शिव जी की पूजा करने के बाद बिना परछावन का हमें नहीं रहनी चाहिए। और भगवान माता पार्वती करे कि हमारा सौभाग्य इसी प्रकार से बना रहे और जन्मों जन्मों हम भगवान की पूजा पाठ करें। उसके बाद हम आरती कर लेंगे भगवान की और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप भी आप लोग कर सकते हैं। और इस प्रकार से हम हरियाली तीज की पूजा करेंगे। सिर पटक कर भगवान को आप लोग प्रणाम कर लें। और यहाँ पर देखिए उसी वीडियो का मैं आरती करके दिखा रही हूँ, जो फोटो की पूजा करके आपको दिखाई थी। तो आरती आप लोग बैठ कर मत कीजिएगा, बातों को समझ लीजिएगा। मैं वीडियो के लिए बैठ कर कर रही हूँ क्योंकि कैमरा वगैरह सेट करके बनाते हैं वीडियो, तो खड़ा होकर नहीं कर पा रही हूँ। तो आप लोग खड़े होकर आरती कीजिएगा। ओम जय शिवा ओमकारा। और दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर वीडियो पसंद आता है तो चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यहाँ आचमन कर दीजिएगा भगवान का। लास्ट में सभी कार्य होने के बाद तब हमारा पूजा जो है संपूर्ण हो जाएगा। यहाँ से उठकर हम अपने पति को प्रणाम करेंगे, घर में जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनको प्रणाम करेंगे और हमारा व्रत जो है संपूर्ण होगा। तो जब आप लोग व्रत खोलना चाहती हैं आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है।